एक जंगल में एक chalak kauwa रहता था। उसका नाम Chiku था। एक दिन Chiku ने एक hoshiyar lomdi को देखा जिसका नाम Lila था। Chiku ने सोचा, मुझे Lila से दोस्ती करनी चाहिए ताकि मैं भी उसकी chalakiyon का फायदा उठा सकूं। इसी इरादे से Chiku ने Lila को अप्रोच किया।
Chiku: नमस्ते Lila, मैं Chiku, एक chalak kauwa, तुम्हारे साथ दोस्ती करनी है।
Lila, जो खुद भी एक chalak थी, हंसकर बोली,
बिल्कुल Chiku, दोस्ती में क्या रखा है, लेकिन याद रखना हर एक कदम सोच समझ कर उठाना चाहिए।
दोनों ने मिलके कई chalakiyan की और जंगल में अपनी chalakiyon का नाम रोशन किया। एक दिन दोनों एक बड़ा साबुन का डिब्बा ढूंढ रहे थे। Chiku, जो हमेशा कुछ चुराने की सोचता था, बोला, Lila, मैंने एक प्लान बनाया है। हम सबसे पहले साबुन ले लेंगे और फिर उसके पैसे से और कुछ ले लेंगे। Lila मुस्कुराई और बोली,
Chiku, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए। हम किसी और तरीके से साबुन पा सकते हैं।
Chiku ने Lila की बात सुनी और दोनों ने मिलकर साबुन बनाने वाले स्थल की तरफ रुख किया। वहां उन्होंने सीख लिया कि मेहनत और साथ मिलकर काम करने से बड़ी चीजें हासिल होती हैं। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि दोस्ती में भरोसा और सच्चाई होना जरूरी है। चालाकी से दोस्ती करना अच्छा है, लेकिन उसे गलत काम में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।